Hello guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? तो चलिए आज हम बनाने वाले हैं suji rolls. तो suji rolls जो हम बनाने वाले हैं उसमें करेंगे हम आलू की स्टफिंग। सो चलिए अभी हम तैयारी करते हैं, जिसके लिए मैंने ली है यहाँ पे सूजी, दही और बेकिंग सोडा। तो अभी हम डाल लेंगे इसके अंदर बारीक वाली सूजी। अगर आपके पास मोटे वाली सूजी है तो आप उसको मिक्सर जार में ग्राइंड भी कर सकते हैं। और अभी हम डालेंगे इसके अंदर दही। दही आप चाहे तो थोड़ा-थोड़ा करके भी डाल सकते हैं, क्योंकि हमें इसका आटे की तरह एक डो लगाना है। तो अभी हम डालेंगे इसके अंदर दही और डाल देंगे हम इसके अंदर आधा चम्मच से बिल्कुल कम थोड़ा सा ये बेकिंग सोडा, और इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और इसका लगा लेंगे हम डो अच्छे से। तो चलिए अभी हम इसका आटे की तरह डो लगाएंगे। इसका डो ना तो ज़्यादा हार्ड रखना है, थोड़ा सॉफ्ट सा ही डो रखना है, इसका ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रखना है। तो जितने में हमारी एक रोटी बन जाए मोटी सी थोड़ी सी, उतना डो लगाना है। तो चलिए अभी हम आलू को भी थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं, यानी कि आलू को थोड़ा सा लगा लेते हैं हम तड़का, जिसके कि हम लोग करेंगे स्टफिंग। तो आलू जो है वो मैंने बॉईल करके रखे हुए थे। प्याज को मैंने थोड़ा सा तड़क लिया है, यानी कि थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। तो अभी हम डाल देंगे इसके अंदर ये आलू, बॉइल्ड आलू। तो मैंने इसको थोड़ा सा मैश कर लिया था, बिल्कुल मैश नहीं करना है, थोड़ा हल्का हल्का सा मैश करना है इसको। और अभी हम इसको थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। फिर हम डाल देंगे इसके अंदर नमक, मिर्च, हल्दी। आप अगर इसके अंदर सब्जियां और भी डालना चाहें, जैसे गाजर, गोभी, शिमला मिर्च, तो बिल्कुल बारीक काट के वो भी डाल सकते हैं आप। तो मैंने अभी डाल दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, और थोड़ी सी डालूंगी मैं हल्दी, और थोड़ी सी डाल देंगे हम लाल पिसी हुई मिर्च। तो जो लाल पिसी हुई मिर्च डाली है मैंने, आप इसकी जगह पे हरी मिर्च भी डाल सकते हैं बारीक कटी हुई। तो चलिए अभी हम इसको थोड़ा सा भून लेते हैं, ताकि जो थोड़ा सा मसाला है वो भी अच्छे से आलू के साथ मैश हो जाए, सॉरी आलू के साथ थोड़ा सा रोस्ट हो जाए। तो जब आपके आलू जो है वो नीचे लगना शुरू हो जाए, यानी कि कढ़ाई पे थोड़ा सा चिपकना शुरू हो जाए, तो समझिए आपका जो स्टफिंग है वो रेडी है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे लिया था मैंने एक मोटा पेड़ा, और इसको हम इस तरह से बेल लेंगे। इसको थोड़ा रेक्टेंगल शेप में ही बेलना है, ताकि हम इसके अंदर स्टफिंग कर सकें। तो स्टफिंग कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो देखिए अभी मैंने इसको बेल लिया है अच्छे से, जितना मुझे बेलना था। आपको थोड़ा इस शेप में ही इसको बेलना है, यानी कि जो इसकी लंबाई है वो थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है। और आप देख भी सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से रखा है इसको। एंड अभी हम डाल देंगे इसके ऊपर ये पिज़्ज़ा सॉस। पिज़्ज़ा सॉस की जगह पे आप ग्रीन चिली सॉस डाल सकते हैं या फिर केचप डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप पिज़्ज़ा सॉस डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। जो पिज़्ज़ा सॉस है ये मैंने घर पे ही बनाई है।
ये मैंने बिल्कुल घर पे बनाई है, मैंने बाहर से कुछ भी नहीं मंगवाया इसमें सॉस के लिए। और अभी हम इसके अंदर भर देंगे आलू। तो आलू देखिए आपको इस तरह से फैलाकर फिर इसको प्रेस करना है। तो मैं इसको थोड़ा सा स्प्रेड करूँगी पहले ऐसे थोड़े से आलू इसके ऊपर, पूरी रोटी के ऊपर आलू स्प्रेड करके फिर हम इसको एक चम्मच की हेल्प से थोड़ा सा प्रेस करेंगे धीरे धीरे। तो देखिए अभी मैंने आलू को अच्छी तरह से फैला लिया है इसके ऊपर जो हमने ये रोटी बनाई है। तो इसके ऊपर इस तरह से आप फैला लें। आप चाहे तो इसकी जगह पे सब्जियाँ मेयोनीज़ के अंदर या मलाई के अंदर डालकर भी इसके अंदर स्टफिंग कर सकते हैं। तो चलिए अभी मैंने इसको प्रेस कर दिया है अच्छे से और अभी हम इसको रोल रोल करने वाले हैं। तो रोल रोल हम इसको कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए अभी हम इसको इस तरह से रोल रोल कर देंगे। बहुत इजी है, इसमें कुछ भी नहीं है डिफ़िकल्ट। तो देखिए कितने इजीली इसको रोल हो गया है ये। और इसको थोड़ा सा हम साइडों से बंद कर देंगे ताकि ये खुले ना, क्योंकि हमें इसको स्टीम करना है। तो चलिए अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने किस तरह से ये रोल तैयार कर लिए हैं। एक जो रोल है वो मैंने थोड़ा ज़्यादा लंबा बनाया है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए ये हमारा रेडी है। तो हमने जो दोनों रोल हैं वो डाल दिए हैं इस प्लेट के अंदर, जालीदार प्लेट है, इसके ऊपर मैंने घी लगाया है। आप घी या तेल कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो स्टीम के लिए मैंने कढ़ाई के अंदर डाला था पानी। तो अभी हम इसके ऊपर रख देंगे ये जाली वाली परात, यानी कि ये एक प्लेट टाइप है, तो हम ये रख देंगे। नीचे मैंने घी लगाया है जिसके ऊपर मैंने ये रोल्स रखे हुए हैं और ऊपर से हम एक बड़ी परात के साथ या कुछ भी बर्तन लेके आप ढक सकते हैं ऊपर से। और इसको आपको करीब पंद्रह मिनट तक पकाना है धीमी आंच पे। तो देखिए कितने फूल चुके हैं ये और अच्छे से ये पक भी चुके हैं। तो मैंने एक को बीच से काट लिया था क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लंबा था, तो मैंने इसको इसलिए काट लिया था। और अभी मैं आपको इसके पीसेस कट करके दिखाती हूँ कि ये एक्चुअल में कैसे बने हैं। तो चलिए अभी हम इसको कट कर लेते हैं। देखिए कितनी इजीली ये कट हो रहे हैं, ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं देखने में भी। तो बस आप इसको ऐसे खा सकते हैं। आप चाहें तो इसको हल्का सा तवे पे या कढ़ाई के अंदर फ्राई करके खा सकते हैं। और अगर आप इसको नॉन फ्राइड की तरह खाना चाहें तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। ये ऐसे भी बहुत tasty बने थे। आप चाहें तो आप इसको फ्राइड करके खाएं और अगर नहीं चाहते तो आप नॉन फ्राइड भी इसको खा सकते हैं। तो देखिए इसको काटना भी बहुत इजी है क्योंकि अच्छे से पक चुका है, तो इसको काटने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती। इसके अंदर पनीर की स्टफिंग भी कर सकते हैं, जो भी आपको स्टफिंग करनी है आप इसके अंदर कर सकते हैं इजीली। तो आप देख भी सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से ये बन चुके हैं।
देखिए ये ऐसे भी खाने में बहुत tasty थे, मैंने एक ऐसे भी खाया था, बहुत अच्छा लग रहा था खाने में, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा हल्का फ्राई करूँगी। तो देखिए जो suji rolls हैं वो बन चुके हैं। आप इसको आप चाहें तो इसको आप ऐसे खाएं सॉस के साथ। और मैं आपको थोड़ा सा ये तोड़कर दिखाती हूँ। देखिए इसको तोड़ना कितना इजी है। ये देखिए कितना बढ़िया पका हुआ है, अच्छे से आपको दिखाई भी दे रहा होगा कितने बढ़िया तरीके से ये पक चुका है और आप इसको खा भी सकते हैं। मुंह में पानी आ रहा था जब ये बन गया था, तो मैंने तो एक पीस खा ही लिया। तो अभी मैंने थोड़ा सा डाल दिया इसके अंदर राई और थोड़े से मैं डाल दूँगी इसके अंदर तिल। मैंने कढ़ाई के अंदर डाला है तेल, उसके अंदर थोड़ी सी राई और तिल डाल दिए हैं। और अभी मैं बिल्कुल कम आंच पे इसको थोड़ा सा हल्का हल्का सेक लगवाऊंगी ताकि ये थोड़े से क्रिस्पी हो जाएं। तो चलिए अभी हम इसको थोड़ा सा क्रिस्पी बनाते हैं। क्रिस्पी बनाने के लिए आपको इसको थोड़ा सा सेकना पड़ेगा। आप चाहें तो इसको तवे पे भी सेक सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको कढ़ाई के अंदर ही सेकना है। तो हम इसको धीरे धीरे ऐसे पलट लेंगे। आप चाहें तो दोनों साइड से भी सेक लगवा सकते हैं और अगर एक ही साइड से लगवाना है तो आप वो भी लगवा सकते हैं। लेकिन मैंने आ, कुछ रोल्स हैं जो उनको एक ही साइड से सेक लगवाया था और जो कुछ रोल्स हैं उनको मैंने दोनों साइड से सेक लगवाया था। तो देखिए इनके ऊपर तिल भी अच्छे से लग चुके हैं और कितने बढ़िया लग रहे हैं देखने में। ये बिल्कुल ही नई recipe है और इसके अंदर कुछ ज़्यादा खर्चा भी नहीं आने वाला है और आपके पास जो घर में चीज़ें हैं आप उन्हीं से बना सकते हो। तो बस यही है आज की ये छोटी सी recipe. मेहनत तो बहुत लगी है इसमें, छोटी सी तो कहने को है, लेकिन इसमें मेहनत बहुत लगी है। टाइम तो लगता ही है, अगर आप चाहे कोई छोटी चीज़ बनाओ या फिर कोई बड़ी चीज़ बनाओ, अगर आपको उसके साथ में वीडियो बनाना है तो वो बिल्कुल बहुत ज़्यादा टाइम लेती है। तो चलिए अभी मैं आपको दिखाती हूँ हमारे आज के suji rolls. तो देखिए ये हैं बनकर रेडी suji rolls, बिल्कुल क्रिस्पी क्रिस्पी। तो कैसी लगी आपको ये recipe मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। सो आज के लिए इतना ही, बाय बाय।